जैसे कि आज लोक जनशक्ति पार्टी का आप लोगों ने देखा कि यहाँ पे धरना हुआ था और आज लोक जनशक्ति पार्टी ने ज्ञापन सौंपा है गवर्नर को मार्शल के लिए रिक्वेस्ट की है कि इतने दस हज़ार कुछ मार्शल जो बेघर हो गए हैं। आज कुछ हमारे साथ मार्शल दो तीन लोग खड़े हैं, इनसे हम बात करते हैं, जानेंगे। ये बताते हैं कि काफ़ी सारी दिक्कतें भी आई है, जब से इनकी नौकरी गई है उसके बाद कुछ मौतें भी हुई है, कुछ लोगों को घर तक भी बेचना पड़ा है। बाकी जानकारी ये बताएँगे हमें। बताइए जी, आपका नाम जी?
सर मैं R S Mishra, Delhi civil defence से मार्शल था। अभी तेईस तेईस अक्टूबर 2023 से दस हज़ार सात सौ बानवे लोग जितने भी सिविल डिफेंस के हर जगह कई ऑफिस में, एसडीएम ऑफिस में सब लगे हुए थे। बसों में से, बसों में भी मार्शल लगे हुए सिविल डिफेंस के। उन सबको पहले तो पाँच महीने की सैलरी रोकी गई, जिससे कि कई लोग मतलब परेशान हो गए, बहुत से किराए पे रहते हैं, मतलब हम भी उसी में से एक ऐसे हैं कि सब परेशान हैं। और बिना कुछ नोटिस दिए, बिना कुछ बताए हुए तो पहले पाँच महीने की सैलरी रोकी गई। उसके बाद इकतीस अक्टूबर 2023 से हम सबको वहाँ से वापस बुला लिया गया सर्विस से, सभी को एक तरफ से। तो इससे काफ़ी लोग परेशान भी हैं, किराया नहीं दे पा रहे, बहुत से बच्चों बच्चों की दिक्कत हो रही है, स्कूल की फ़ीस नहीं दे पा रहे, ट्यूशन की फ़ीस नहीं दे पा रहे हैं और सभी परेशान हैं। और इस इस बीच में अब हमें तो ये नहीं पता किसके द्वारा कैसे किया हुआ है, हमें तो ये पता कि हमें दिल्ली सरकार ने हम लोगों को लगाया था। अब ये आरोप प्रत्यारोप दोनों तरफ से लग रहा है। उपराज्यपाल जी ने निकाला है, वो कहते हैं कि दिल्ली सरकार ने निकाला है। तो ये मतलब दोनों आपस में जैसे फुटबॉल बना रखा है, हमें कभी इधर कर देते हैं, कभी उधर कर देते हैं। अब हमारी समझ में कुछ आ नहीं रहा, हम क्या करें। तो हम तो यही चाहते हैं कि मतलब कि जितने भी जो भी सरकारी हैं, जितने भी हमारे बेरोज़गार, हम मानते हैं कि बहुत लोग कहते हैं कि हमारी सरकार आएगी, हम रोज़गार देंगे, रोज़गार देंगे। चलिए ठीक है, रोज़गार नहीं भी दिया है, जैसा कि अभी कुछ लोग अभी एक लोक जनशक्ति पार्टी के कुछ लोग यहाँ आए हुए थे, तो हमने इन्हों भी इनको भी अपनी बात रखी थी, तो उन्होंने भी अपने इस एक यहाँ पे मैनिफेस्टो में उपराज्यपाल जी को दिया, ज्ञापन दिया हुआ, तो उसमें हमारी बात रखी हुई है।
चलिए आपके साथी से बात करते हैं। आप भी मार्शल में जी, क्या नाम है आपका?
जी, मैं भी मार्शल हूँ और मेरा नाम देवराज है। हमें पता लगा कि जंतर मंतर पर लोक जनशक्ति पार्टी का एक प्रदर्शन होने जा रहा है, तो हम देखो आस जो तिनके का सहारा, डूबते को तिनका का सहारा, वो वाली चीज़ हमारे सामने है। हम जहाँ भी देखते हैं कि हमें कहीं से सहारा मिल सकता है या हमारी बात कोई सुन ले, तो आज हमने शंकर मिश्रा जी को बोला ये चीज़ के सर अध्यक्ष जो प्रदेश अध्यक्ष हैं लोक जनशक्ति पार्टी से रामविलास, तो हमने उनसे बोला सर हमारी भी समस्या, उन्होंने हमारी समस्या सुनी और पहले से भी उन्होंने हमारी समस्या सुनते चले आ रहे हैं। एक बार धरना प्रदर्शन हमारा चार महीने से चल रहा था, एक बार बीच में पहुँचे थे हमारे बीच में शंकर मिश्रा जी जो कि दिल्ली प्रदेश अध्यक्ष हैं रामविलास पासवान लोक जनशक्ति पार्टी से, उन्होंने हमारी बात को पूरा पूरा जोर से ताकत के साथ उठाया और आश्वासन दिया कि हम आप लोगों के साथ कोई गलत नहीं होने देंगे, जो भी आपका रोज़गार गया, गया है हम उस मुद्दे को एलजी साहब तक पहुंचाएँगे जो भी है।
एक चीज़ और बताना चाहिए
और ज्ञापन उन्होंने अपने जो लोक जनशक्ति का जो लेटर है, ये हमारे अंकल जी खड़े हुए हैं, उनके हाथ में ये लेटर रखा है उनका।
जी, आप भी बताएँ, आप भी मार्शल में थे?
तो
नो मैं प्रदेश उपाध्यक्ष हूँ दिल्ली प्रदेश में लोक जनशक्ति पार्टी लोक जनशक्ति पार्टी से।
लोन जग अच्छा आप भी पार्टी से बिलोंग करते हैं।
हाँ।
ठीक है, बहुत अच्छा। तो आप मदद कर कर रहे हैं इन लोगों
हाँ पूरा मदद कर रहे हैं और इनके जो है जहाँ तक मदद होगी पूरी कोशिश है हमारी तरफ से पार्टी की तरफ से पूरी कोशिश में लगे हुए।
और इसमें मैं
हम धन्यवाद करना चाहेंगे लोक जनशक्ति पार्टी का, जो भी हमारे बीच में हमें, अब हम तो घर से निकाले हुए आदमी हैं, हम रोड पे पड़े हैं, जो भी हमारी मदद करता है हम उनका धन्यवाद करते हैं और हमारे सिवा को, हमारे पास और कोई चारा नहीं है, सिर्फ धन्यवाद करते हैं। और हम मोदी जी जो कि हमारे देश के प्रधानमंत्री जी हैं, अब हम उनका परिवार हैं, उनके बच्चे हैं, हम उनका भी तहे दिल से धन्यवाद करेंगे।
हम भी उनका परिवार है।
उनके परिवार हैं, हमारे बड़े हैं वो, और हमारे देश के मुख्य प्रधानमंत्री हैं। हम उनसे यही कहना चाहेंगे कि हमारी तरफ भी थोड़ा सा ध्यान दिया जाए, आपके परिवार के बच्चे जो भटके हुए हैं उनको कहीं ना कहीं एक रोजी रोटी की व्यवस्था की जाए। धन्यवाद।
और इसमें कई कई मार्शल हमारे ऐसे भी हैं जो बेचारे हार्ट अटैक से नौकरी जाने की वजह से उनकी मौतें भी हो गई है। और मैं आपके Uvnews न्यूज़ के माध्यम से मैं सभी सरकारों से यही निवेदन करना चाहूँगा कि आपने भरे हमें रोज़गार से निकाल दिया गया है, लेकिन हम एज ए सिविल डिफेंस के जवान जब भी कभी देश और समाज पर कोई भी आपदा आएगी, क्योंकि कहते हैं ना कि आप आपदा के लिए ही बनी हुई सिविल डिफेंस तो आपदा के लिए बनी है तो ये ना सोचें, हम पूरी सिविल डिफेंस आपके साथ कोई भी आपदा आती है दिल्ली में या समाज के ऊपर, हम बिल्कुल तत्पर रहेंगे।
हम तत्पर तैयार हैं। हाँ,
आप ये नहीं सोचिएगा कि हमारे बल कर भी रहे हैं।
और कर रहे हैं आज भी हमारे जवान जो
कोरोना कोरोना काल के टाइम में जब मैं देखा, मैंने खुद भी फील किया था और सब जनता जानती है, दुनिया भी जानती है, कोरोना काल के टाइम में आप लोगों का काफ़ी योगदान रहा है।
कोरोना योद्धा
जी
कोरोना जैसे टाइम में कोई किसी को टच नहीं करता था, अपने अपने को नहीं टच करता था, आप लोगों ने।
हम लोग खुद शमशान तक ले गए हैं, शमशान तक लोगों को ले गए हैं, कंटेनमेंट जोन में ड्यूटियाँ करी हैं। जब घर में जाते थे तो बच्चे मतलब घबराते थे, क्या करूँ क्या करूँ। कभी-कभी एक आरोग्य सेतु पे एक आता था, जैसे कोई आसपास होता था तो कभी-कभी मैसेज आता था, हम लोग घबरा जाते थे। लेकिन नहीं, देश है, समाज है, तो इनकी सेवा करनी है, तो इसके लिए जान हथेली पर रख के हम लोगों ने सभी सिविल डिफेंस जवानों ने पूरी सरकार के साथ कंधे से कंधा मिला मिला के चले थे। और केंद्र सरकार ने और दिल्ली सरकार ने कोरोना योद्धा का तमगा भी दिया था कि हमारे ये फ्रंट वारियर हैं, लेकिन आज हमें ये दिन देखना पड़ रहा है कि एक पैसे के लिए मोहताज हैं। तो हम सभी दोनों सरकारों से, उपराज्यपाल जी से और दिल्ली सरकार से यही निवेदन करना चाहेंगे, पुनः हमारी इस समस्या का समाधान किया जाए। धन्यवाद।
मैं सर थोड़ी सी बात और रखना चाहूँगा आपके चैनल के माध्यम से, और धन्यवाद करना चाहूँगा कि आप हमारी बात को सुन रहे हैं और आप दुनिया को सुना रहे हैं कि भी सिविल डिफेंस के ये रोज़गार बेरोज़गार लोग थे, इनको बेरोज़गार के कगार पर बैठे हुए हैं। आप हमारी बात पूरे जनता में पहुँचा रहे हैं, मैं धन्यवाद करूँगा आपका। एक बात मैं कहना चाहूँगा, आपने कोरोना वाली जो बात कही है, सर मेरे मैं भी एक फादर हूँ, मेरे भी बच्चे हैं, मेरा एक दो तीन साल का बेटा है और एक मेरा दस साल का बेटा है और एक मेरी पंद्रह साल की बेटी है। मैं तीन बच्चों का एक पिता हूँ और मैंने, मुझे पता है कि कोरोना काल में मैंने अपने मतलब बच्चों को ना देखते हुए मैंने जनता की सेवा की है। और मैं न्यू अशोकनगर दिल्ली 96 जो कि सीनियर सेकेंडरी स्कूल है, वहाँ पे जो कोरोना पेशेंटों को रखा जा रहा था, मैं वहाँ पे एक पॉइंट इंचार्ज के रूप में काम करता था कोरोना काल में। तो मैं लोगों को, जो भी लोग बाहर से आते थे, उनकी सेवाएँ देना, उनको रोटी पानी देखना, उनको खाना खिलाना, वहाँ पर मेरे साथी सिविल डिफेंस के जो मेरे अंडरटेकिंग काम करते थे, मैं उनको लेकर के और बिगर घबराहट के कि मतलब ऐसा माहौल बन चुका था कि आदमी आदमी के पास नहीं जा रहा था। उस माहौल में मैंने अपने बच्चों को छोड़ करके 24-24 घंटे वर्क किया है वहाँ पर। रात को रुक रुक के हमने काम किया, हमने अपना घर बार भी त्याग दिया था। यहाँ तक कि बच्चों को भी नहीं देखा कि बच्चे कहाँ रह रहे हैं, किस स्थिति में। हमने अपने इस दिल्ली की जनता को बचाने के लिए, देश की जनता को बचा, बचाने के लिए पूरी ताकत के साथ जहाँ, और हमारा तो ऊपर वाला था, आज तक हमको कुछ नहीं हुआ। भगवान ने हमें देखा कि ये लोग सेवादार हैं, सेवा कर रहे हैं जनता की, तो हमें कुछ भी नहीं हुआ। मेरे बच्चे भी स्वस्थ और मैं भी स्वस्थ। मैं घर में जाता था, नहाता था, मुझे अलग अलग खाना दिया जाता था, अलग मेरा सब कुछ था। मैं बच्चों को दूर से देख लेता था, मैं बच्चों को अपनों को पास तक भी नहीं दे जा पाता था।
यहाँ तक।
और मुझे पता था कि स्थिति कैसी है, तो मैं खुद घबराता था कि मेरे बच्चों को कोई रोग ना लग जाए या मेरे बच्चे को कुछ ना हो जाए। ये सारी सब देखते हुए भी मैंने दिल्ली की जनता और देश की जनता के साथ मतलब सेवा दी और पूरे पूर्ण रूप से अपने शारीरिक से पूरी सेवा दी, तन मन धन से, जैसे मेरे से बनी।
धन, धन, धन्यवाद जी।
धन्यवाद।
जैसे कि आपने देखा, इन्होंने सब कुछ बयां किया बिल्कुल डिटेल के साथ कि कुछ लोग तो अपनी जान भी गंवा चुके, कुछ लोग अपने घर में अलग अलग रहना पड़ा, कोरोना के वेरियर्स वॉरियर्स हैं और कोरोना काल में काफ़ी अहम भूमिका निभाई इन्होंने, उसके बावजूद आज इनकी ये हालत है। धन्यवाद। कैमरामैन अमित के साथ राजकुमार यादव की रिपोर्ट।